वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 73 के बारे में, यानी कि अनुच्छेद 73 के बारे में। अनुच्छेद 73 बोलता है कि किस हद तक केंद्र का एग्जीक्यूटिव पावर है, मतलब उनका जो आ, काम करने का जो पावर है वो किस हद तक जाता है, वो किस एक्सटेंट तक केंद्र सरकार काम कर सकती है एग्जीक्यूटिव पावर के रूप में। ठीक है, देखो तीन तरह का चीज़ होता है, एक होता है एग्जीक्यूटिव, एक होता है जुडिशियरी और एक होता है लेजिस्लेचर। तो एग्जीक्यूटिव मतलब हो गया जो ऑफिसर्स वाले जो काम करते हैं, जो इम्प्लीमेंटेशन होता है किसी भी पॉलिसी का, तो उसको हम लोग बोल सकते हैं एग्जीक्यूटिव पावर। और लेजिस्लेचर मतलब जो कानून बनता है उसको लेजिस्लेचर बोलते हैं। और जुडिशियरी का मतलब तो आप जानते ही हैं, जो कोर्ट वगैरह जो फैसले वगैरह लेते हैं, तो वो हो गया आपका जुडिशियरी। तो इस आर्टिकल में हम लोग जानेंगे कि केंद्र सरकार किस हद तक एग्जीक्यूटिव पावर का इस्तेमाल कर सकती है या उसका कितना हद तक एग्जीक्यूटिव पावर है। तो इस आर्टिकल के अनुसार केंद्र सरकार के पास, केंद्र के पास इस हद तक एग्जीक्यूटिव पावर है कि पार्लियामेंट जो भी लॉ बनाएगी, ठीक है, जो भी लॉ बनाएगी उस लॉ को इम्प्लीमेंट करने का या पार्लियामेंट को उस वो लॉ बनाने का पूरा पूरी हक है। ठीक है, वो पूरा पूरी उसके पावर में आता है। मतलब कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में, इस संविधान में जिस जिस चीज़ों पर भी पार्लियामेंट का आ, हक है कि वो कानून बना सकती है, उन चीज़ों पर तो पार्लियामेंट कानून बनाएगा ही, और वो आपका केंद्र सरकार के अंतर्गत आएगी, मतलब कि यूनियन के अंतर्गत आएगा। उसके बाद ये कहा जाता है कि इस हद तक राइट्स को, मतलब इस हद तक उसके पास ये क्षमता है कि वो अपना राइट्स को, अपना हक को, अथॉरिटी को या फिर न्याय करने का जो क्षमता है उसको उस हद तक चलाए जहाँ तक कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को किसी ट्रीटी या एग्रीमेंट से प्राप्त हुआ हो। मतलब कि मान लेते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी स्टेट से बोले कि आप लोग अभी अच्छे से अपना राज्य को नहीं संभाल पा रहे हो, तो इसलिए हम लोगों को ये राज्य दे दो संभालने के लिए, और स्टेट एग्री कर जाए कि ठीक है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब इसको चलाएगी, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको आराम से चला सकती है। तो यहाँ तक एग्जीक्यूटिव पावर जो है वो यूनियन का काम कर सकता है। ठीक है, किसी भी अथॉरिटी के द्वारा अगर चाहे तो यूनियन ऑफ इंडिया, मतलब कि जो केंद्र सरकार है वो शासन कर सकती है या अपना एग्जीक्यूटिव पावर का इस्तेमाल कर सकती है। ठीक है, एंड ये ही है आपका हमारा और सबका Article 73 है जो कि constitutionofindia में कहा गया था। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ को लाइक करो, शेयर करो, कुछ भी पूछना हो, बताना हो या सजेशंस देना हो तो कमेंट करो एंड सब्सक्राइब करो इस चैनल को। Thank you very much.